जो कि मेरे भाई बात चाहे Face smooth करने के हो या background को editing करने का, जो कि दोस्तों हम लोग अपना लाइटरूम से करने जाएंगे बहुत सारा समय लगेगा, पिक्सार्ट से भी करेंगे तो दोस्तों बहुत सारा समय लगेगा, स्नैपसीड से भी करेंगे तो बहुत सारा समय लगेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दो ऐसे AI एप्लीकेशन बताऊंगा जिसकी मदद से दोस्तों आप लोग जीरो लेवल से एकदम प्रोफेशनल लेवल की फ़ोटो editing कर सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए दोस्तों चलते हैं अपना editing की ओर। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा, वीडियो ज़रा सा भी अच्छे लगे प्लीज़ यार अपने भाई को ज़रूर से सपोर्ट करना। तो मेरे भाई यहाँ देख सकते हो जो कि हम लोगों का रियल पिक देखने में काफ़ी ज़्यादा ब्लैक और कितना ज़्यादा ख़राब लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ सबसे पहले आप लोग जब भी editing करो तो एक काम आप लोगों को ज़रूर से करना है। देन इस पिक को ना दोस्तों हम लोग को अपना रेमनी के अंदर सेंड कर लेना है। सेंड कर लेने के बाद दोस्तों और इसका क्वालिटी को हम लोगों को इन्हेंस कर लेना है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस हो जाएगा, तो यहाँ से कट करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम लोग को अपना यहाँ इन्हेंस का ऑप्शन है जो कि इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और कुछ सेकंड में दोस्तों जो कि हमारा क्वालिटी इन्हेंस हो जाएगा और जो हमारा फ़ोटो इतना ज़्यादा ब्लैक था दोस्तों उस पर प्रॉपर तरीके से लाइट एडजस्टमेंट भी हो जाएगा। मैं ये भी नहीं बोलूँगा कि दोस्तों आप लोगों को 30 सेकंड ऐड देखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों मैंने जो कि अपना रेवनी का ऐड है उसको फाइनली बंद कर लिया है। आप भी करना चाहते हो रेवनी का ऐड को बंद तो आप लोग ये वाला वीडियो को जाके देख लेना, आप लोग को भी अपना रेवनी का ऐड बंद कर सकते हो। और फाइनली ये हम लोग का देख सकते हो बिफोर किस तरीके से था और आफ्टर यहाँ आप लोग खुद देख सकते हो। वन क्लिक में दोस्तों हम लोग का फाइनली जो कि लाइट एडजस्टमेंट हो चुका मेरे भाई। इसीलिए बोलता हूँ यार कि प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना भाई। जो छोटा यूट्यूबर आप लोगों को बताएगा मेरे भाई वो आप लोगों को बड़ा यूट्यूबर कभी भी नहीं बताएगा। फाइनली यहाँ देख सकते हो क्वालिटी इन्हेंस कर लेने के बाद अब हम लोग को अपना ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन है, अगेन इस पर क्लिक कर लेना है और इसको यहाँ से फाइनली कर लेना है सेव। जो कि सेव कर लेने के बाद अब मेरे भाई अब बताता हूँ कि आप लोगों को जो कि वन क्लिक में फेस को स्मूथ कैसे करना है, जो कि एप्लीकेशन आप लोगों को कहाँ मिलेगा वो भी बताऊंगा दोस्तों और कौन सा एप्लीकेशन है वो भी बताऊंगा। तो फाइनल दोस्तों आप लोगों को फेस को स्मूथ करने के लिए ये वाला एप्लीकेशन जो कि डाउनलोड करना पड़ेगा। ऐप का नाम है Airbrush, जो कि ये मेरे आप लोगों को telegram पे मिल जाएगा और telegram का लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा भाई। तो airbrush को हम लोग फाइनली यहाँ ओपन करेंगे और यहाँ हम लोग को पूरा गैलरी शो हो जाएगा मेरे भाई। तो जो अभी हम लोगों ने क्वालिटी इन्हेंस किया है उस वाले पिक को यहाँ से हम लोगों को फाइनली सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ देख सकते हो अब यहाँ आप लोगों को जो कि ढेर सारा इंटरफेस शो हो जा रहा है मेरे भाई, यहाँ आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ आप लोगों को फेस को स्मूथ करने के लिए यहाँ आप लोगों को करना क्या है, यहाँ शो हो रहा है देख सकते हो मैजिक का ऑप्शन, इस पर करना है क्लिक। और फाइनली यहाँ जो कि दोस्तों आप लोगों का Face smooth हो चुका है, जो कि यहाँ आप लोगों का टेक्सचर भी लूज नहीं होगा। यहाँ देख सकते हो बिफोर इन आफ्टर, बट यहाँ अब हम लोग को कर लेना है राइट। एक बार और दोस्तों हम लोग अपना यहाँ मैजिक पे क्लिक करेंगे ताकि हमारा जो कि फेस है वो एकदम प्रोफेशनल लेवल का लगे। फाइनली यहाँ देख सकते हो अब हम लोग का यहाँ फेस देख सकते हो जो कि काफ़ी बेहतरीन और कितना प्रोफेशनल तरीके से फाइनली वन क्लिक में Face smooth हो चुका मेरे भाई। अगेन यहाँ से अब करेंगे राइट, और चाहो तो दोस्तों आप लोग मैनुअल तरीके से भी कर सकते हो। यहाँ स्क्रॉल कर लेना है, और यहाँ आप लोगों को एक ऑप्शन हो जाएगा स्मूथ का, इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ से दोस्तों अब आप लोग यहाँ कुछ इस तरीके से पेंट कर करके भी अपना जो कि फेस है उसको स्मूथ कर सकते हो। नहीं तो आप लोग यहाँ जस्ट ऑटो पे क्लिक कर दो मेरे भाई, यहाँ से भी आप लोगों का Face smooth हो जाएगा। जितना आप लोग ओपेसिटी बढ़ाओगे उतना ज़्यादा आप लोगों का Face smooth होगा, यहाँ आप लोग देख सकते हो। ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आप लोग दोस्तों इस एप्लीकेशन की मदद से फेस को स्मूथ कर सकते हो। अगेन अब यहाँ से करेंगे राइट, जो कि दोस्तों आप लोगों ने तो फेस को स्मूथ कर लिया। अब बात ये भी आता है कि बहुत से दोस्तों को जो कि फेस को गोरा कैसे करना है, वो भी आप लोगों को इसी में मिल जाएगा कि फेस को आप लोग वन क्लिक में जो कि गोरा कर सकते हो। यहाँ स्क्रॉल करना है मेरे भाई, यहाँ आप लोगों को एक ऑप्शन होगा स्किन टोन का, इस पर क्लिक कर लेना है। राइट साइड में यहाँ आप लोगों को देख सकते हो ढेर सारे कलर्स हो रहा है। तो यहाँ से आप लोगों को जो कि नीचे साइड के यहाँ से आप लोगों को तीन से चार कलर में से एक कलर सेलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से। कुछ नहीं होगा भाई अब जब तक आप लोग ऑटो पे क्लिक नहीं करोगे, कुछ इस तरीके से यहाँ देख सकते हो। और फाइनली यहाँ ओपेसिटी जितना बढ़ाओगे दोस्तों उतना ज़्यादा आप लोगों का फेस गोरा होगा, यहाँ आप लोग खुद ही देख सकते हो दोस्तों। तो फाइनली मैं यहाँ अपना कुछ इस तरीके से जो कि 85 के आसपास रख लूँगा। अगेन अब यहाँ से कर लेंगे हम लोग फाइनली राइट। और दोस्तों यहाँ देख सकते हो कितना आसान तरीके से हम लोग का फेस तो स्मूथ हो चुका। ठीक है दोस्तों, अब बताता हूँ कि आप लोगों को जो कि background को कैसे editing करना है, वो भी एकदम प्रोफेशनल लेवल का, वो भी वन क्लिक में। तो फाइनली सेव पहले कर लेते हैं। सेव करने के लिए यहाँ दोस्तों हम लोग को जाना है ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन है, अगेन इस पर, और फाइनली क्लिक करेंगे तो फोटो हम लोग के यहाँ सेव हो चुका मेरे भाई। ठीक है, अब बताता हूँ कि आप लोगों को वन क्लिक में जो कि background को editing कैसे करना है। तो फाइनली दोस्तों अब आ जाते हैं हम लोग सीधा अपना होम स्क्रीन पे और दिखाता हूँ कि आप लोगों को दूसरा एप्लीकेशन कौन सा यूज़ करना है। तो फाइनली दोस्तों दूसरा एप्लीकेशन आप लोगों को background editing करने के लिए canva ऐप यूज़ करना है, जो कि आप लोगों को नहीं पता कि इसमें आप लोग फोटो कैसे editing कर सकते हो, और चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ। ठीक है मेरे भाई, तो यहाँ फाइनली canva ऐप है जिसको हम लोग यहाँ फाइनली ओपन करेंगे। ओपन कर लेने के बाद मेरे भाई यहाँ थोड़ा सा हम लोगों का लोडिंग लेता है। ठीक है, उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो अब हम लोगों को यहाँ अगेन एक प्लस का आइकन हो रहा है, देख सकते हो, इस पर क्लिक करना है मेरे भाई। और यहाँ हम लोगों को जो कि नीचे के साइड अपना देख सकते हो सारा पिक है जो कि यहाँ पे हम लोगों को शो हो जा रहा है। ठीक है, यहाँ सी आल पे क्लिक करोगे तो आप लोगों को शो जाएगा, बट मेरे को ज़रूरत नहीं है। जो अभी हम लोगों ने Face smooth किया उस वाले पिक वहाँ से हम लोग सेलेक्ट करेंगे, देख सकते हो। ठीक है मेरे भाई, अगेन अब हम लोग को क्या करना है, जाना है अपना देख सकते हो एडिट इमेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों कुछ सेकंड हम लोगों के यहाँ पे फाइनली लोडिंग देखने के लिए मिलेगा मेरे भाई, जो कि मेरे भाई उसके बाद आप लोगों को कुछ इस तरीके का इंटरफेस हो जाएगा। फाइनली अब यहाँ आप लोगों को यहाँ देख सकते हो एक ऑप्शन हो रहा है इफेक्ट का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ आप लोगों को तीन ऑप्शन हो जाएगा, जो कि यहाँ आप लोगों को मैजिक एडिट पे क्लिक करना है।
कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा मेरे भाई। अगेन यहाँ आप लोग ब्रश की मदद से भी अपना background को कुछ इस तरीके से पेंट करके editing कर सकते हो। बट दोस्तों आप लोगों को इतना मेहनत करने का आवश्यकता नहीं पड़ेगा, जो कि यहाँ आप लोगों को टैप्स हो रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद दोस्तों कुछ सेकंड लोडिंग लेगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को अपना background पे कुछ इस तरीके से टैप कर लेना है, जो कि दोस्तों आप लोगों का एक बार में नहीं होगा। आप लोग चार से पाँच बार इसको टैप कर करके आप लोगों को सारे एरिया को जो कि अपना background का उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो देख सकते हो मैं किस तरीके से टैप कर कर करके फाइनली जो कि अपना background का एरिया है उसको सेलेक्ट कर रहा हूँ दोस्तों, जो कि background editing करने के लिए काफ़ी मस्त है यार, और एकदम प्रोफेशनल तरीके से लुक भी देता है और रियलिस्टिक भी बनाएगा दोस्तों। बट यहाँ आप लोगों को ये आना चाहिए कि आप लोगों को किस फोटो पे किस तरीके का background रखना है, वो आप लोग सही तरीके से समझ गए तो दोस्तों आप लोग एकदम प्रोफेशनल लेवल का जो कि अपना फ़ोटो को editing कर सकते हो मेरे भाई। अब जैसे मेरा फ़ोटो का background नॉर्मल था, इसीलिए दोस्तों मैं यहाँ अपना background भी नॉर्मल ही रखूँगा। अगेन यहाँ अब इतना सेलेक्ट कर लेने के बाद यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ दोस्तों आप लोगों को किस तरीके का background चाहिए वो आप लोग फाइनली टाइप कर लेना। अब जैसे कि दोस्तों मैं अपना इस वाले फ़ोटो पे यूज़ कर रहा हूँ ब्लैक background और सनलाइट, तो कुछ इस तरीके का मुझे अपना इस फोटो पे चाहिए background. तो यहाँ इस तरीके से मैंने टाइप कर लिया है। अगेन अब हम लोगों को अपने यहाँ देख सकते हो जनरेट वाला ऑप्शन है मेरे भाई, इस पर क्लिक करेंगे और फाइनली दोस्तों हम लोगों का जो कि वन क्लिक में background editing हो जाएगा यार। अगर आप लोग अपने फ़ोटो के अकॉर्डिंग ही background को रखोगे दोस्तों तभी आप लोगों का जो कि फ़ोटो है एकदम प्रोफेशनल लेवल का लगेगा। और फाइनली आप लोगों को देख सकते हो दोस्तों शो हो चुका कि किस तरीके से दोस्तों हम लोगों का फ़ोटो एकदम प्रोफेशनल लेवल का बन चुका मेरे भाई, जो कि यहाँ फोर वेरिएंट पे हम लोगों को शो हो जाता है। पसंद नहीं आ रहा है मेरे भाई तो टेंशन मत लेना यार, आप लोग यहाँ जनरेट अगेन वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर लेना। आप लोगों को फिर से फोर वेरिएंट मिल जाएंगे, जो कि आप लोग दोस्तों अपने हिसाब से देख के कोई भी background रख सकते हो। जो कि यहाँ दोस्तों देख सकते हो किस तरीके से हम लोग का फ़ोटो बन चुका। तो इनमें से मैं कोई भी अपना एक रख ले रहा हूँ, जैसे कि अपना ये वाला रख ले रहा हूँ दोस्तों। अब यहाँ से कर लेंगे डन और फाइनली देख सकते हो कि कितना प्रोफेशनल तरीके से अब हम लोग का फ़ोटो जो कि दोस्तों एकदम जो कि देखने में बवाल लग रहा है और कितना मस्त तरीके से editing हो चुका मेरे भाई। अब बात आता है कि इसको आप लोगों को हाई एचडी में सेव कैसे करना है। अगेन ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन है मेरे भाई, इस पर क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ नीचे डाउनलोड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेना है और फोटो फाइनली आप लोगों को दोस्तों एकदम हाई एचडी में जो कि सेव हो जाएगा मेरे भाई। फोटो को सेव कर लेने के बाद मेरे भाई एक काम आप लोगों को और ज़रूर से करना है, इस पिक को ले जाना है अपना लाइटरूम के अंदर और थोड़ा सा कर लेना है आप लोगों को फाइनली लाइट एडजस्टमेंट। सो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो यार प्लीज़ अपने भाई को सपोर्ट ज़रूर करना, क्योंकि दोस्तों आप लोगों के सपोर्ट के बिना मैं आगे नहीं बढ़ सकता। तो चैनल पर नहीं हो तो दोस्तों चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना।